हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। पीछे वीडियो में हम मेघालय डिस्कस कर रहे थे, मेघालय जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया। तो मेघालय का हम ओबीसी तक डिस्कस कर चुके हैं, उसमें यूआर की हम बात करते हैं मेघालय। तो मेघालय यूआर का वैकेंसी की हम बात करते हैं तो दो दो सौ पच्चीस वैकेंसी है। अब 225 पे टोटल कैंडिडेट्स कितने अवेलेबल हैं देखिए, 225 पे दो गुना कैंडिडेट भी अवेलेबल नहीं है, 403 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। इसमें से आप 100 कैंडिडेट्स जो हैं वो आप आउट कर दीजिए, मेडिकल अनफिट प्लस एब्सेंट वाले। 225 में 300 कैंडिडेट्स हैं, 300 में से 225 आपको लेना है तो 35.03 पे है। ये बता देता हूँ आपको कि ये 36 से ऊपर नहीं निकलेगा। मिजोरम एससी की बात करते हैं, मिजोरम एससी 7 कैंडिडेट अवेलेबल हैं, जबकि मिजोरम एससी की यदि हम वैकेंसी की बात करते हैं मिजोरम एससी, तो मिजोरम एससी जो है वो 3 वैकेंसी है मिजोरम की एससी की, और 3 पे 7 कैंडिडेट है। अब देखिए 33 पे रहा है, तो अब इनमें से कितने एब्सेंट हुए हैं वो भी काउंट होगा, प्लस जो 3 कैंडिडेट लेने हैं इसमें से कितना अनफिट हुआ है वो 7, जहां 7 ही कैंडिडेट है वहां देखिए 7 के साथ फिट भी हो सकते हैं, 7 के साथ अनफिट भी हो सकते हैं। तो इसमें बताना बड़ा मुश्किल है। जो फिट हो गए हैं वो इसमें फुल चांस हो जाता है, 7 में से जो फिट हैं उनका चांस यहाँ पर हो जाता है। मिजोरम एसटी की बात करते हैं, 73 यहाँ पर कैंडिडेट्स जो है वो अवेलेबल हैं, और मिजोरम एसटी वैकेंसी जो है वो 132 वैकेंसी है। अब मिजोरम एसटी कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं 73, वैकेंसी है 132, 73 जो फिट हो जाएंगे वो सभी भर्ती हो जाएंगे, कट ऑफ इससे पॉइंट में भी नहीं बढ़ेगी, इसी पर रह जाएगी। मिजोरम ओबीसी में 2 कैंडिडेट अवेलेबल हैं, जबकि मिजोरम ओबीसी की हम वैकेंसी की बात करते हैं तो 23 वैकेंसी है मिजोरम ओबीसी की। ये 2 कैंडिडेट दोनों भर्ती हो जाएंगे, फिट हो जाते हैं। मिजोरम यूआर के 100 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और मिजोरम यूआर का दोस्तों एक सौ बावन सीट है। तो मिजोरम का कोई कट ऑफ नहीं बढ़ने वाला है। मिजोरम में एससी में ये जो 7 कैंडिडेट हैं इनका कुछ प्रॉब्लम हो सकता है कि यदि ये 7 के साथ फिट हो गए हैं तो लेना 3 ही है। बाकी एसटी, ओबीसी और यूआर मिजोरम में जो कैंडिडेट फिट हो गए मेडिकल, वो अभी से अपने आप को वर्दी पहना हुआ समझ लें, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, उनको सब सेलेक्ट है। नागालैंड की हम बात करते हैं, नागालैंड एसटी 480 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और नागालैंड की वैकेंसी की बात करते हैं, नागालैंड एसटी में एक सौ अट्ठानवे वैकेंसी है। अब एक सौ अट्ठानवे है, ये दो चार सौ अस्सी तैंतीस पॉइंट चौदह पे रहा है। एक सौ अस्सी पे लेना कितना है, एक सौ अट्ठानवे सॉरी दो सौ के आसपास है वैकेंसी, टू हंड्रेड मान लेते हैं हम, दो गुना से भी ज़्यादा है। डेढ़ नंबर तक आप इजाफा इसमें कर दीजिए, कट ऑफ छूटेगा। नागालैंड यूआर की बात करते हैं, दो सौ इक्यानवे कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और नागालैंड 97 वैकेंसी है, 97, वही डेढ़ से दो नंबर का आप इजाफा इसमें कर दीजिए। उड़ीसा की हम बात करते हैं, उड़ीसा एससी 328 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं, उड़ीसा एससी की 155 वैकेंसी है। उड़ीसा एससी 155 वैकेंसी है, 328 है। 328 में से देखिए मैं बता दूं आपको कि 250 जो है वो कैंडिडेट्स पीछे बचेंगे। 75 जो कैंडिडेट्स है वो 75 कैंडिडेट्स यहाँ पर मेडिकल में निकल चुके हैं। 250 में से लेना कितना है, 155 लेना है, तो एक से डेढ़ नंबर का इजाफा आप यहाँ पर कर दीजिए। उड़ीसा एसटी की हम बात करते हैं, 514 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और उड़ीसा एसटी दो सौ एक सौ निन्यानवे वैकेंसी एक सौ निन्यानवे है। अब एक सौ निन्यानवे दो सौ, दो सौ में से दो गुना से भी ज़्यादा हो गया, इसमें से 100 कैंडिडेट्स जो है वो आप निकाल दीजिए। 114 यानी पूरा पूरा 400 बचता है, 400 में से लेना कितना है, 200 लेना है, दो गुना डेढ़ से दो नंबर का इजाफा आप यहाँ पे कर दीजिए। उड़ीसा ईएसएम तीन ही कैंडिडेट अवेलेबल हैं, तीनों कैंडिडेट भर्ती हो जाएंगे। उड़ीसा ओबीसी की हम बात करते हैं, उड़ीसा ओबीसी दो सौ सैंतालीस कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। उड़ीसा ओबीसी में 119 वैकेंसी है। अब 119 देखिए, 119 को लगभग दो गुना है। अब इसमें से <clears throat> more than 50 candidates जो है वो यहाँ पर निकल जाते हैं, <clears throat> तो एक से डेढ़ नंबर का इजाफा नहीं होगा, इसके अंदर अंदर जो है कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाएंगे। उड़ीसा यूआर की बात करते हैं, 1130 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और 508 उड़ीसा की वैकेंसी है। 1100 में से 200 से 250 कैंडिडेट जो हैं वो निकल जाएंगे मेडिकल अनफिट प्लस एब्सेंट वाले। पीछे बचता है साढ़े सात सौ के आसपास कैंडिडेट्स बचेंगे। साढ़े सात सौ में से आपको बता दूं कि 508 लेना है तो एक नंबर से ज़्यादा इजाफा नहीं होगा। पौंडीचेरी की हम बात करते हैं, पौंडीचेरी एससी तीन कैंडिडेट अवेलेबल हैं। पौंडीचेरी वैकेंसी की बात करते हैं, पौंडीचेरी एससी सात वैकेंसी है, तो जो तीन हमारे साथी जो फिट हो गए हैं वो तीनों भर्ती हो जाएंगे, कोई <coughs> कट ऑफ का इजाफा नहीं होगा।
पौंडीचेरी ओबीसी जो है वो चौदह वैकेंसी है, पंद्रह कैंडिडेट हैं, एक कैंडिडेट इसमें से छंटेगा, वो मेडिकल में छंट चुके हैं। दो तीन कैंडिडेट इसमें पंद्रह में से आपको बता दूं कि पंद्रह के पंद्रह कैंडिडेट मेडिकल फिट नहीं होंगे, तीन कैंडिडेट इसमें निश्चित रूप से आउट हो गए हैं। पीछे बचते हैं बारह, बारह के बारह यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। पौंडीचेरी यूआर की बात करते हैं, अट्ठारह कैंडिडेट अवेलेबल हैं, वैकेंसी पच्चीस है, तो कोई कट ऑफ नहीं बढ़ेगी, जो फिट है वो सेलेक्ट हो जाएंगे, वैकेंसी खाली रह जाएगी पौंडीचेरी की, आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों पौंडीचेरी जो है वो हमारा नॉन नक्सल इफेक्टेड या नॉन मिलिटेंसी इफेक्टेड यूटी है, उसकी जो वैकेंसी खाली रही है वो हम आवाज़ उठा रहे हैं। बीएसएफ ट्रेड्समैन में भी हम एक ऐसा ग्रुप हमने बनाया है जिसमें जो खाली वैकेंसी रह गई दूसरे राज्य की, स्टेट्स की, चंडीगढ़ की, यूटी की, कहीं की भी, वो जो रिजर्व कैंडिडेट्स बचे हुए हैं अभी जो मेडिकल फिट हैं उस संबंधित ट्रेड में उनको दिया जाए। ऐसा हम एक लीगल जो प्रोसेस है शुरू कर रहे हैं हम, और वैसा ही हम एसएससी के लिए भी करेंगे, ताकि जो हमारे साथी आज अनएम्प्लॉयड है, यूथ प्लस संघर्ष कर रहे हैं, उनको फ़ायदा हो सके, और दूसरी तरफ जो वैकेंसी खाली रही है वो वैकेंसी फिल होकर वो नौजवान जो है वो सरहदों पर हमारे जो ड्यूटी है, जहाँ पे ड्यूटी पूरी नहीं हो रही है, वहाँ पर वो ड्यूटी पूरी हो सके। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम पौंडीचेरी की इसमें बात करिए हमने, अब हम बात करते हैं पंजाब जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया। तो पंजाब जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया देखिए, पंजाब में एसटी नहीं है, पंजाब में Punjab general district area SC पाँच सौ चौंसठ कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। पंजाब की वैकेंसी की बात हम करते हैं तो पंजाब में एक सौ अट्ठासी वैकेंसी है एससी की, तो अट्ठारह तीन चौवन पाँच सौ चालीस और आठ तीन चौबीस पाँच सौ चौंसठ, पूरा पूरा तीन गुना दोस्तों। जहाँ तीन गुना है वहाँ पर पंजाब जैसा स्टेट जहाँ पे तैयारी का माहौल है तो आप दो नंबर का इजाफा इसमें कर दीजिए, उससे ऊपर जो कैंडिडेट्स हैं वो निश्चित रूप से यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। ईएसएम सभी सेलेक्ट हो जाएंगे। ओबीसी 408 कैंडिडेट्स है, और पंजाब में ओबीसी की वैकेंसी की बात करते हैं तो पंजाब ओबीसी 136 वैकेंसी है, 136 वैकेंसी है, 408 कैंडिडेट्स हैं। तो यहाँ पर पूरा पूरा तीन गुना है दोस्तों, तीन गुना में वही आप दो नंबर का इजाफा आप निश्चित रूप से यहाँ पर कर दीजिए, दो से ऊपर ही रहेगा, दो से नीचे नहीं आने वाला है ये। पंजाब यूआर की बात करते हैं, नौ सौ चौवन कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं और तीन सौ अट्ठारह, पूरा पूरा तीन गुना है दोस्तों, दो नंबर का यहाँ पर इजाफा जो है यहाँ पर कर दीजिए आप, दो नंबर का इजाफा जो है इसमें भी आप यहाँ पर कर दीजिए।
अब राजस्थान की हम बात करते हैं। राजस्थान जनरल डिस्ट्रिक्ट एससी 816 कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। राजस्थान में पूरे पूरे तीन गुना कैंडिडेट हैं। राजस्थान का दो सौ बहत्तर एससी का वैकेंसी है। <clears throat> दो सौ बहत्तर जो है वो पूरा पूरा तीन गुना 816 हो जाता है। इसमें से देखिए 816 में से आपको बता देता हूँ कि दो सौ बहत्तर कैंडिडेट्स इसमें आउट हो चुके हैं, मेडिकल प्लस एब्सेंट वाले। पीछे बचता है दो गुना बचता है, हर दो में से एक कैंडिडेट सेलेक्ट होगा। तो यहाँ जो ये आपका कट ऑफ है इसमें प्लस दो से ऊपर आप इजाफा कर दीजिए, वो कैंडिडेट्स यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे। राजस्थान एसटी की बात करते हैं, पाँच सौ इकसठ कैंडिडेट्स अवेलेबल हैं। पाँच सौ इकसठ वैकेंसी जो है वो यहाँ पे पूरा पूरा तीन गुना के अनुसार कैंडिडेट है। एक सौ सत्तासी एस टी की वैकेंसी है, पाँच सौ इकसठ। इसमें से तीसरे हिस्से के कैंडिडेट जो है वो आउट मानते हैं हम। दो नंबर का इजाफा यहाँ पर भी आप कर दीजिए। ईएसएम राजस्थान सभी सेलेक्ट हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओबीसी राजस्थान की बात करते हैं हम नौ सौ सत्ताईस, तो नौ सौ सत्ताईस का मतलब है कि तीन सौ नौ वैकेंसी यहाँ पर है। तीन सौ नौ वैकेंसी है, नौ सौ सत्ताईस। एक हिस्सा जो है एक बटा तीन इसमें से निकल चुका है अभी। रीमेडिकल जो है वो देखिए नॉर्मल रीमेडिकल बीकानेर और जोधपुर जो सेंटर था उसमें बिल्कुल नॉर्मल रीमेडिकल हुआ है। तो यहाँ पे आपको बता दूं कि दो नंबर से ज़्यादा जो है राजस्थान का ओबीसी नहीं बढ़ेगा। जबकि यहाँ पे जो पिचासी जिनको है, पिचासी से ऊपर जो है, पिचासी जो ऊपर निकल रहा है जस्ट, वो लोग ओबीसी सेलेक्ट हो जाएंगे। राजस्थान यूआर की हम बात करते हैं, चौबीस सौ पंद्रह तो आठ सौ पाँच वैकेंसी पूरी पूरी होती है वहाँ पे, आठ सौ पाँच। अब इसमें से कैंडिडेट जब ज़्यादा होते हैं तो आपको बता दूं कि तीसरे हिस्से के कैंडिडेट मेडिकल में आउट नहीं होते हैं। यहाँ आपको पाँच सौ से ज़्यादा कैंडिडेट मेडिकल प्लस एब्सेंट वाले नहीं हैं। लगभग उन्नीस सौ कैंडिडेट्स राजस्थान जनरल डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल हैं। अब उसमें से लिया कितना जाएगा? उसमें से लिया जाएगा आठ सौ पाँच कैंडिडेट्स लिए जाएंगे। दो से ढाई नंबर का इजाफा आप राजस्थान यूआर में कर दीजिए। राजस्थान में भी यूआर का जो कट ऑफ है वो ओबीसी से नीचे है। उसकी वजह यह है कि यूआर और ये ओबीसी जो कैंडिडेट्स हैं ये वो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने मार्क्स जो है वो ज़्यादा लिए हैं जर्नल से, लेकिन एज रिलैक्सेशन ले लिया, इसलिए वो लोग जर्नल में नहीं जा सकते हैं।
इस 2415 में एससी भी है, एसटी भी है, इसमें ओबीसी भी है इसमें। अब ये लोग जो है, कई कैंडिडेट्स को डाउट होता है कि यूआर का कितना वैकेंसी रिजर्व होता है। देखिए दोस्तों, यूआर का कोई वैकेंसी रिजर्व नहीं होता है। रिजर्व वैकेंसी जो है वो रिजर्व कैटेगरी के लिए होती है। अब ये 2415 जो है, इसमें कितने कैंडिडेट्स जो है यूआर में एससी, एसटी और ओबीसी वाले शामिल हैं, वो cut off OBC sorry UR के कट ऑफ से ज़्यादा मार्क्स लेते हैं, प्लस एज रिलैक्सेशन नहीं लेते हैं, तो वो लोग यूआर में सेलेक्ट हो जाएंगे फाइनल में। तो ये दोस्तों राजस्थान का है। अब हम बात करते हैं सिक्किम की। सिक्किम बहुत ही छोटा सा हमारा स्टेट है, जहाँ पे जनसंख्या के आधार पे वैकेंसी भी उसी हिसाब से बहुत कम वैकेंसी आती है। सिक्किम की टोटल वैकेंसी 36 है, जिसमें एससी की वैकेंसी नहीं है वहाँ पे। एसटी, एसटी की 7 वैकेंसी है, लेकिन एक भी कैंडिडेट नहीं है। ओबीसी की वहाँ पर 13 वैकेंसी है, एक ही कैंडिडेट है। यदि अब ये कैंडिडेट हमारे फिट हो गए हैं, ये भर्ती हो जाएंगे इसी कट ऑफ पे। यूआर में सिक्किम का जो है वो सोलह, सोलह वैकेंसी है और ये भी एक ही कैंडिडेट है। ये भी यदि फिट हो गए हैं तो ये भर्ती हैं, कोई प्रॉब्लम इनको नहीं होगी। तमिलनाडु की बात करते हैं। तमिलनाडु एससी सात सौ उनचास वैकेंसी है। तो <clears throat> Tamil Nadu SC की वैकेंसी की बात करते हैं, तीन सौ चौवालीस वैकेंसी है। अब तीन सौ चौवालीस के पीछे सात सौ उनचास, इस सात सौ उनचास में से आपको बता देता हूं कि दो सौ उनचास जो है वो आउट हो चुके हैं। पीछे आपको यहाँ पे बचता है 500 कैंडिडेट्स बचते हैं। 500 में से लेना कितना है, 500 में से तीन सौ चौवालीस लेना है। एक से डेढ़ नंबर का इजाफा नहीं होगा। दोस्तों ये तमिलनाडु हमने यहाँ पे शामिल कर लिया है। तमिलनाडु के जो बचे हुए जो कैटेगरीज है वो नेक्स्ट वीडियो में आज शाम तक और कल मंडे शाम तक जो है आपको सारे वीडियोस प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे कट ऑफ के। उसके अकॉर्डिंग आप अपना एनालिसिस कर लीजिए, आप कितना सेफ हैं और कहाँ आप आउट हो रहे हैं ये आपको पता चल जाएगा। कुछ कैंडिडेट्स ने देखिए बड़े भद्दे कमेंट किए कि उनके मार्क्स जो हैं एक्चुअली पॉइंट्स में मार्क्स ज़्यादा हैं उनको, तो वो बार बार पूछते हैं कि क्या मैं सेलेक्ट हो जाऊंगा, मेरे को पॉइंट आधा नंबर ज़्यादा, मुझे आधा नंबर ज़्यादा है, मुझे पॉइंट चार पाँच नंबर ज़्यादा है, तो मैं क्या सेलेक्ट हो जाऊंगा। तो ये जो हम बना रहे हैं कट ऑफ, इस पर बहुत स्टडी की है हमने और ये आपको दिलासा देने के लिए नहीं बना रहे हैं, ये इससे ऊपर नीचे वेरी नहीं होगा। जिनको 10 नंबर ज़्यादा है वो कंफर्म सेलेक्ट हैं, जिनको 5 नंबर ज़्यादा है वो भी कंफर्म सेलेक्ट हैं, लेकिन जिनको पॉइंट पाँच नंबर ज़्यादा है वो सेलेक्ट नहीं भी होंगे। बहुत सारे स्टेट यूटी में 1 नंबर 2 नंबर वाले भी आउट हो जाएंगे।
तो दोस्तों, यदि आप आउट होने वाले बॉर्डर लाइन केसेस में हैं तो आप कृपया करके हमारे ऊपर भद्दे कमेंट नहीं करें। कुछ कैंडिडेट्स ने ये भी कहा कि तुम साले भगवान हो क्या। देखिए, भगवान को भी गाली देने से लोग नहीं चूक रहे हैं, तो ये उनके अपने उनकी फैमिली की तहजीब है, कैसा उनको उनकी फैमिली ने सिखाया, वैसे कमेंट लोग कर देंगे अपनी फैमिली। अब आपकी जो भाषा है वो हमारी फैमिली का एक दर्पण है, हमारी फैमिली बैकग्राउंड कैसा है उसको दिखा देती है वो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमें जो कमेंट्स, भद्दे कमेंट्स होते हैं, रिमूव करने पड़ जाते हैं, क्योंकि और जवाब भी हम उनको दे सकते हैं, बहुत अच्छे से जवाब दे सकते हैं। उसके लिए हमने वीडियो भी बना दिया है कि गाली गलौच यूट्यूब पर करना एक अपराध है आईपीसी के तहत, तो वो भी हम दिखा दें कानून। लेकिन हम नहीं चाहते कि किसी के साथ कोई ख़राब हो। स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट के हिसाब से रहें, कैरियर बनाने के लिए हम लोग कोशिश करते हैं, किसी का ख़राब करने के लिए नहीं। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको कोई शिकायत है तो वो भी बताएं। अब रुकना नहीं, थमना नहीं, अब ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।